आज गोरी सरुवर्थ से सपाई के लिए जो जलकुंबी यहां फैला है जलकुंबी निकालने के लिए आप लोग आये हो जलकुंबी मसीन से निकाल रहे हो यह मसीन कहां से आई और क्या-क्या निकालती है दिए पानी में कुछ भी रहे समागरी जीसे घृस कुस भी हुआ सब कुछ निकाल देगी यहां दिन में लगभग चलती है मसीन यह दिन में लगभग 8 घंटे चलने के लग कितनी सपाई कर सकती है सर चाल के बराबर है जैसा आमको चाल मिलेगा वैसा सब मिलेगा अभी गोरी शरुवर में जो इतनी जलकम भी आप स्टार्ट की है आपने जो के दिन में सपाई कर दो गया अप सर तो अंज्यादा तो लभी है पर फिर भी महनत करेंगे हमारे यह मुखमंत्री पांस तारी को भेंड में आ रहे हैं और इसका उद्गाटन है अच्छा इसका उद्गाटन है पुल का ब्रेज को इसी को लेकर गोरी शरुवर की जो तेज रप्तार से काम चर रहा है उसी तार से आए सर हम लोग महराश्चे मसीन की जिए मसीन की काफी दूनों से मैंने चर्चा में सुना है कि मसीन की कीमत की मत कभी सर कम से कम ड्रैड करोड से उपर है आप यह अधर नगरपालका के जरी आयो कि किसी नंगशिशन की ती खरीदी है के लिए कि ले ले लो लिए किया पाच फरवरी को प्रदेश मुखियास सवरासिंग चोहान जी का भेंड आगमन गोरी शरूबर पर तेज रफ्तार के साथ तौंदीकरण अभ्यान चर रहा है करीब आदे गोरी शरूबर पर जलकुंबी ने अपना कपजा कर लिया था जिसकी सपाई के लिए नगरपालका ने भी हाँ खड़े कर दिये थे लेकिन गोरी शरूबर की चलकुंबी अब देर परोड की लमसम मसीन से हटेगी और वो भी मसीन हर्याणा से आई हुई है आज उसका भब्य आगाज हुआ जैसे ही मसीन स्टार्ट को कर जलकुंबी अटाने लगी तो लोगों का वजून देखने के लिए आ गया लेकिन जैसे ही मसीन की कीमत का पता चला तो संब ने कहा कि इतनी महगी मसीन से वोरी सरूबर से इस जलकुंबी को हटाया जा रहा है लेकिन कुछ भी हो गोरी का सौंदीकड होना अत्यावशक है उसी तारतम में गोरी सरूबर पर सौंदीकड चलता हुआ